आज हम भारतीय सशस्त्र बलों के सेल्यूट स्टाइल के बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले भारतीय सेना। सेल्यूट या सलामी सिर्फ सम्मान की बात नहीं है, बल्कि यह जवानों के बीच में अनुशासन और विश्वास का प्रतीक है। थल सेना के जवान खुली हथेली को माथे पर लगाकर सेल्यूट करते हैं। जवान जिस हाथ से हथियार पकड़ते हैं, उसी हाथ से सेल्यूट करते हैं। इसे विश्वास का प्रतीक माना जाता है। इस दौरान सारी उंगलियां खुली होती हैं। इस सेल्यूट का मतलब है सैनिक खाली हाथ है। भारतीय नौसेना। नौसेना के जवानों के सेल्यूट का तरीका भारतीय सेना से थोड़ा अलग होता है। सेल्यूट करते समय नौसेना के जवानों का दाहिना हाथ 90 डिग्री एंगल में जमीन की तरफ झुका रहता है। इसका मुख्य कारण जवान अपने हाथों को किसी को भी नहीं दिखाना चाहते हैं, क्योंकि शिप पर काम करते हुए उनके हाथ ग्रीस और तेल की वजह से गंदे हो जाते हैं। भारतीय वायुसेना। भारतीय वायुसेना के पास सलामी देने का एक अनूठा तरीका है, जिसमें हथेली ऊपर की ओर 45 डिग्री के एंगल में होती है। वायु सैनिक दाहिने हाथ को ऊपर की ओर हथेली और उंगलियों के साथ फैलाता है। इस सेल्यूट के जरिए वायु सैनिक आसमान की ओर प्रगति को दर्शाते हैं। मार्च 2006 के बाद वायुसेना ने सेल्यूट का यह तरीका अपनाया था। फ्रेंड्स, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद।